ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से अध्याय दो, प्रेम की अद्भुत शक्ति। हमें आम जन के मन में बचपन से ही निस्वार्थता, पवित्र प्रेम आदि जैसे विचारों को बिठा देना होगा। इस बारे में इस प्रसंग में अति सुंदर ढंग से चर्चा की गई है। आइए अब हम सुनते हैं स्वामी जगदात्मानंद जी की ही बातें। प्रेम का जादू। हम अनंत काल तक इस बात की प्रतीक्षा नहीं कर सकते कि कब वैज्ञानिक गण रुचि लेकर मानवता पर प्रेम के प्रभाव के विषय में अपने निष्कर्ष को प्रकाशित करेंगे। मनोदैहिक रोगों के विषय में शोधों से यह पहले ही ज्ञात हो चुका है कि घृणा हानिप्रद तथा प्रेम हितकर है। घृणा, ईर्ष्या, गर्व, चिंता, शंका, प्रतिशोध की भावना आदि दुर्गुण हमारे स्वास्थ्य को घोर क्षति पहुँचाने वाले विषय हैं। प्रेम न केवल शारीरिक स्वास्थ्य अपितु नैतिक एवं आध्यात्मिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए भी जरूरी है। जॉन हंटर नामक एक प्रसिद्ध शल्य चिकित्सक किसी हृदय रोग से पीड़ित थे। एक बार उन्होंने कहा, मुझे क्रोध दिला पाने वाले व्यक्ति में मेरे प्राण तक लेने की क्षमता है। उनका अभिप्राय था कि क्रोध का आवेश आने पर उनकी हृदयाघात से मृत्यु हो सकती थी और वे इसी प्रकार हृदयाघात से ही मरे भी। यदि व्यक्ति को ज्ञात हो जाए कि दुर्भावनाएँ उसे नष्ट करने जा रही हैं तो वह उनसे बचने का प्रयास करेगा। कोई चीज व्यक्तिगत, नैतिक तथा सामाजिक तौर पर भली होने पर भी क्या राजनीतिक रूप से हितकर हो सकती है? आज सामाजिक विकास के प्रति चिंतित रहने का दावा करने वाले हमारे राजनीतिज्ञ, बुद्धिवादी और क्रांतिकारी लोग दलगत स्वार्थ के लिए जनता में आपसी घृणा भाव का विष फैलाने में लगे हैं। क्रांति के नाम पर वे समाज में घृणा का बीजारोपण करते हैं। बोलने की स्वतंत्रता के नाम पर रचनात्मक आलोचना का मुखौटा लगाकर वे अपने विचारों से असहमत लोगों के चरित्र हनन का सहारा लेते हैं। वे झूठ, संघर्ष और झूठी निंदा की परंपरा शुरू करते हैं। समाज सुधारकों के छद्मवेश में वे सामाजिक ताने बाने को छिन्न भिन्न करते रहते हैं। लोगों को इस प्रकार दूषित परिवेश से बाहर निकालने के लिए उनमें बचपन से ही प्रेम की महत्ता के प्रति विश्वास पैदा करने और प्रेम की सबल भावना जागृत करने की जरूरत है। जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में विशुद्ध प्रेम को प्रकट करने के लिए उन्हें प्रशिक्षित किया जाना चाहिए। अच्छा होता कि अधिकार या सत्ता की आकांक्षा से मुक्त देशभक्तों का एक दल बनाया जाता, जो समाज के विभिन्न वर्गों के बीच सामंजस्य स्थापित करके प्रेम के संदेश का प्रचार प्रसार करता।
वस्तुतः यह धर्मप्राण लोगों का कार्य है, पर खेद की बात यह है कि वे भी परस्पर झगड़ रहे हैं। Edgar Cayce's story of attitudes and emotions, यानी एडगार केसी के दृष्टिकोणों एवं भावनाओं की कथा नामक पुस्तक में जेफरी फर्स्ट की इन बातों पर ध्यान दें। जीव विज्ञान, स्वास्थ्य, आरोग्य तथा यौन आदि विषयों पर कक्षाएं लेने के बाद मुझे लगता है कि मुझे इन विषयों पर कुछ जानकारी प्राप्त हुई है। मेरा मत है कि यदि पिछले 200 वर्षों के दौरान पहली कक्षा से लेकर कॉलेज तक में हमारे देश के बच्चों तथा युवकों के समक्ष व्यवहारिक पाठ्यक्रमों के रूप में निष्काम प्रेम के सभी पहलुओं को रखा गया होता तो आज सामाजिक, राजनीतिक तथा जातीय संबंधों में प्रकट होने वाली समस्याओं में से अधिकांश का हमें सामना ही नहीं करना पड़ता। अगले विषय में हम चर्चा करेंगे निस्वार्थता की कसौटी विषय पर। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत Sri Ramakrishna अर्पणमस्तु।